ऐसा नहीं कि आप उसके बिजली के तार काट दोगे तो उसका अटैचमेंट बंद हो जाएगा, उसको छोड़ देगा, ऐसा नहीं है। वो उसको जिंदगी भर नहीं छोड़ेगा, कारण क्योंकि वो उससे अटैच्ड हो चुका है। दोस्तों acharya prashant ji की ये जो बात है ये पूरी तरीके से सही नहीं है, इसमें काफी सारे ड्रॉबैक्स। हेलो दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Moral Vishva में। अब दोस्तों acharya prashant ji की एक वीडियो जो कि आपने देखी होगी जिसमें वो प्यार के बारे में बता रहे हैं कि प्यार क्या होता है। उसमें उन्होंने बताया कि प्यार व्यार कुछ नहीं होता है, सब नीचे का मामला है। अगर नीचे वाले मामले में हड़ताल हो जाए तो सारा प्यार व्यार धरे का धरा रह जाएगा। उन्होंने कई सारे एग्जाम्पल भी देकर इस चीज को बताया है। दोस्तों मैं acharya prashant ji की इस बात से एग्री हूँ, ये सही है, लेकिन ये पूरी तरीके से सही नहीं है क्योंकि इसमें और भी कई सारी चीजें होती हैं। ऐसा नहीं कि सब कुछ नीचे वाला ही मामला है। दोस्तों वास्तव में जो प्यार होता है वो एक अलग चीज है, वो बहुत ही डिफरेंट चीज है। प्यार क्या होता है? प्यार बेसिकली हम लोग जो भी सोचते हैं या समझते हैं, प्यार इनसे बिल्कुल ही अलग चीज होता है। दोस्तों जब भी आप सोचते हैं प्यार तो आपके मन में क्या आता है? एक लड़की, एक लड़का या फिर एक रेड कलर का दिल, ऐसी चीजें आती है। पर दोस्तों प्यार इनसे बिल्कुल अलग चीज है। असल में प्यार एक बहुत ही प्योर चीज होती है, वो कभी भी इंसानों के लिए यूज नहीं किया जा सकता, ना ही गर्लफ्रेंड के प्रति। प्यार शब्द केवल और केवल भगवान के लिए ही यूज किया जा सकता है। इसके पीछे कई सारे कारण हैं। ये एक बहुत ही डिटेल टॉपिक है, इस पर हम कभी और बहुत ही अच्छे से बात करेंगे। तो अच्छा, जब हम लोगों के बीच होता है ये क्या होता है? दोस्तों जब कोई व्यक्ति कहता है कि मैं किसी से प्यार करता हूँ, बहुत दिल से प्यार करता हूँ, तो दोस्तों वो प्यार नहीं होता, वो वास्तव में बस एक अटैचमेंट होता है, लगाव होता है। आप जिससे जितना ज्यादा लगाव रखते हैं, जिससे जितना ज्यादा अटैचमेंट है, आप कहने लगते हैं कि मैं उससे उतना ज्यादा प्यार करता हूँ। पर प्यार बहुत ही अलग चीज है। जब हम प्यार की बात करते हैं तब वहां पे ना ही तो लगाव होता है ना अटैचमेंट होता है। प्यार हमें इन सब चीजों से मुक्त कर देता है। पर इसमें क्या होता है कि इसमें हम सामने वाले के प्रति अटैच्ड होने लगते हैं। और दोस्तों आजकल हम लोग प्यार का एक बहुत ही विचित्र स्वरूप देख रहे हैं। सामने वाला किसी से अट्रैक्ट हुआ काम वासना के चलते या किसी भी तरह से, तो acharya prashant ji यहाँ इस चीज के बारे में बात कर रहे हैं, लेकिन उन्होंने यहाँ इस चीज को क्लियर नहीं किया कि इसके आगे भी और चीजें होती हैं, चीजें वहीं तक सीमित नहीं है। कुछ लोग इससे अलग भी होते हैं। कुछ लोग क्या होता है कि मतलब उन्हें काम वासना और इनसे मतलब नहीं होता है, वो अटैच्ड हो जाते हैं। अगर आप किसी की काम वासना को बंद भी कर दिया जाए, मतलब कि जैसे acharya prashant ji कह रहे थे कि बिजली का तार काट दिया, तो अगर हम ऐसा करके अगर किसी की काम वासना को पूरी तरीके से बंद भी कर दिया जाए, फिर भी वो दोस्त बनाएगा, फिर भी उसका लगाव होगा दूसरों के प्रति। अब वो मेल भी हो सकता है, फीमेल भी हो सकती है, और लिविंग थिंग भी हो सकता है, नॉन लिविंग भी हो सकता है। तो दोस्तों इसका मतलब ये नहीं है कि हम किसी भी व्यक्ति के प्रति प्यार शब्द का या लगाव शब्द का इस्तेमाल कर रहे हैं तो उसका एक ही एक सिर्फ कारण है, वो है काम वासना। ऐसा नहीं है। देखिए ये ब्रह्मांड का नियम है, हमें किसी भी चीज के प्रति ऐसे ही लगाव नहीं हो जाता। सबसे पहला होता है अट्रैक्शन।
आप उसकी कलर, क्वालिटी या फिर उसकी कुछ गुणवत्ता को देखते हुए या फिर किसी की नॉलेज या इंटेलिजेंसी को देखते हुए या कोई भी नॉन लिविंग थिंग है उसका बेहतर उपयोग या फिर उसका डिजाइन, कलर, ऐसी कई सारी चीजों को देखकर हम उसकी ओर आकर्षित होते हैं, जिसको हम कहते हैं Attraction. तो सबसे पहले होता है Attraction, उसके बाद होता है हमारा उससे लगाव। जब हम हमारे पास वो चीज़ आ जाती है तो उसको हम कई समय तक उसके साथ रहते हैं तो हमारा उसके साथ लगाव बढ़ने लगता है। तो ये हो गया लगाव। अब जैसे मान लीजिए कोई मेल या फीमेल ही है तो सबसे पहले वो एक दूसरे की ओर अट्रैक्ट होते हैं। अट्रैक्ट का मतलब कुछ भी देखकर, हो सकता है उसकी क्वालिटीज को देखकर या कुछ भी देखकर अट्रैक्ट होते हैं। एक साथ फ्रेंड की तरह या जिस भी तरीके से वो कुछ समय बिताते हैं और समय बिताने के साथ साथ फिर उससे उससे लगाव होने लगता है, फिर वो व्यक्ति उससे अटैच्ड हो जाता है। ऐसा नहीं कि आप उसके बिजली के तार काट दोगे तो उसका अटैचमेंट बंद हो जाएगा, उसको छोड़ देगा, ऐसा नहीं है। वो उसको जिंदगी भर नहीं छोड़ेगा, कारण क्योंकि वो उससे अटैच्ड हो चुका है, उसका उससे लगाव हो गया है। तो दोस्तों acharya prashant ji की ये जो बात है ये पूरी तरीके से सही नहीं है, इसमें काफी सारे ड्रॉबैक्स हैं जो कि अभी हमने अभी क्लियर किया कि हम जिसको प्यार कहते हैं या जिसको भी लगाव कहते हैं वो केवल एक ही पर्सपेक्टिव नहीं है, उसमें कई सारे पर्सपेक्टिव काम करते हैं। सभी लोग अलग होते हैं, सबकी सोच अलग होती है, सब एक जैसे नहीं होते और इंसान की सोच कैसे काम करती है ये भी हमने बहुत ही ब्रीफली समझा। दोस्तों मैं आपसे फिर यही कहना चाहता हूँ कि हमें किसी के भी प्रति गुस्सा या ईर्ष्या का भाव नहीं रखना चाहिए। सामने वाले ने जो कुछ समझा, जो कुछ उसने जाना, उसने आपको बता दिया, लेकिन अब ये आपका काम है कि आप उस व्यक्ति की बातें मानोगे या नहीं मानोगे। हर व्यक्ति के पास अपना दिमाग है, अपनी बुद्धि है, तो किसी भी इंसान को किसी की बातों को ऐसे ही नहीं मान लेना चाहिए। उसको अच्छे से सोचो, समझो और फिर उसे अपने जीवन में अप्लाई करो। तो acharya prashant ji ने बहुत सारी बातों को बताया, उनमें से कई सारी चीजें बहुत ही बढ़िया हैं और कुछ चीजें ऐसी ड्रॉबैक्स वाली हैं, कुछ चीजें गलत हैं।
सबसे बड़ा लफंगा हो, अगर वो देश का सबसे बड़ा टीनेज सेलिब्रिटी भी बन गया हो, तो माँ बाप को समझ जाना चाहिए कि अब बहुत जबरदस्त खतरा है।
दोस्तों मैं acharya prashant ji को मानता हूं और उनकी कई सारी बातों से मैं सहमत भी हूं।
टीनेज लड़के को अलग।
हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि अगर आप देख रहे हो सामने वाला कुछ गलत कह रहा है, गलत बता रहा है या गलत कर रहा है, तो उसको विरोध करो, उसको सही करो, उससे लड़ाई या उसके प्रति ईर्ष्या मत रखो, लेकिन हाँ उस चीज को एक पॉजिटिव वे में सही करना हमारा कर्तव्य है। तो दोस्तों आप ये बात बहुत ही अच्छे से समझ पाए होंगे। अगर आपको कोई डाउट है या कुछ पूछना चाहते हैं तो बिल्कुल आप हमारे कमेंट बॉक्स में पूछें, हम आपके सभी सवालों के जवाब देते हैं। तो दोस्तों स्वस्थ रहे, मस्त रहे, ईर्ष्या, टेंशन, तनाव, एंजाइटी, इन सबको बोले गेट लॉस्ट। नमस्कार, जय हिंद।